देश में आंतरिक सुरक्षा का विषय जब भी चर्चा में होता है तो दो मुद्दे आते हैं, कश्मीर और नक्सलवाद। इस समय हम बस्तर में हैं, नक्सलवादियों का गढ़ समझा जाने वाला, जहां पे एक अंतिम युद्ध की तरह से सरकार, प्रशासन, पुलिस नक्सलवादियों के सामने है। और मेरे साथ बस्तर, यहाँ जगदलपुर में जो बस्तर रेंज के आईजी हैं विवेकानंद सिन्हा साहब, वो हैं। बहुत शुक्रिया आपके समय के लिए सिन्हा साहब। और जैसे मैंने कहा कि एक तरह से ये फाइनल फ्रंटियर है, तो यहाँ की प्रमुख चुनौतियाँ, प्रमुख मुद्दे आपको अब ढाई बरस हो गए, आपकी नज़र में क्या है?
जो नक्सल समस्या है, जो बस्तर रेंज के लिए सबसे बड़ी चुनौती है, जिसको हम देश की आंतरिक सुरक्षा के लिए सबसे बड़ा चैलेंज भी मानते हैं, और इसके उन्मूलन की दिशा में यहाँ पे बहुत सारे काम हो रहे हैं। सुरक्षा के साथ साथ विकास के भी काम हो रहे हैं। लेकिन मैं कहना चाहूँगा कि यहाँ पे विकास की जो परिभाषा है और साथ में विकास बिना सुरक्षा के संभव नहीं हो सकता है। इसलिए अंदरूनी क्षेत्रों में जहाँ पे सड़कें बने हैं, जहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर के काम हुए हैं, वो सुरक्षा के साथ साथ में हुए हैं। साथ ही साथ नक्सलियों का जो मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन है और उनका जो काम करने का तरीका है, उसको हम ख़त्म करने के लिए ऑपरेशन के साथ साथ हम लोगों को जोड़ने का काम कर रहे हैं। और मेरा जहाँ तक अपना विश्वास है और मानना है कि जब तक हम यहाँ के ग्रामीणों को हम अपने साथ नहीं जोड़ेंगे, चाहे वो पुलिस के साथ हो, सुरक्षा बलों के साथ हो या प्रशासन के साथ हो, जब तक उनका सहयोग नहीं मिलेगा, जब तक उनकी सहभागिता नहीं होगी, तब तक हम इस समस्या से, जिसको कि नक्सल समस्या या माओवाद की समस्या बोलते हैं, उससे हम निजात नहीं पाएंगे। इसीलिए हमने ग्रामीणों को जोड़ने के लिए यहाँ पे बड़े स्तर पर जो बस्तर रेंज है, जो कि सात जिलों में बटा हुआ है, और सातों जिलों में हमने विभिन्न नामों से यहाँ पे सामुदायिक पुलिसिंग का कार्यक्रम चला रहे हैं। सामुदायिक सामुदायिक पुलिसिंग के कार्यक्रम में हमारे जो फोर्सेज हैं, हमारे जो पुलिस हैं, हमारे जो अधिकारी हैं, वो गांव में जाते हैं, दिन भर वहाँ पे समय व्यतीत करते हैं और कई जगहों पे वहाँ पे नाइट हॉल्ट भी करते हैं और वहाँ पे दिन भर समय व्यतीत करके ग्रामीणों से रूबरू होते हैं, उनसे चर्चा करते हैं, उनकी समस्याओं को जानकर जहाँ तक संभव हो पाता है, जिन समस्याओं का इमीडिएट हम उसका सॉल्यूशन निकाल पाते हैं, वहीं पे गांव में ही उनका समस्या के निराकरण का प्रयास करते हैं। और बाकी जो अन्य विभागों से संबंधित समस्या होता है, उनका प्रशासन से मिलकर उन समस्याओं का सॉल्यूशन के लिए हम प्रयास करते हैं। लेकिन हमारी कोशिश यही रहती है कि ग्रामीणों के साथ एक सतत जो लाइव कम्युनिकेशन है वो बना रहे और उसके लिए लगातार महीने में तीन चार बार ग्रामीणों में जाते हैं और इसके बहुत अच्छे परिणाम सामने आए हैं। और इसी के लिए सामुदायिक पुलिसिंग के तहत बस्तर रेंज को इंटरनेशनल अवार्ड भी मिला है, साथ साथ में फिक्की का भी अवार्ड मिला है। और ये सामुदायिक पुलिसिंग, क्योंकि जहाँ तक मेरा मानना है कि ऑपरेशन से एक समस्या को एक लिमिट तक ही हल किया जा सकता है और जब पुलिस के साथ गांव वाले जुड़ेंगे, यहाँ के लोग जुड़ेंगे, उनको लगेगा कि नहीं हमें समस्या से निजात पाना चाहिए और उनका जब सहयोग मिलने लगेगा तो निश्चय ही इस समस्या को हम ख़त्म कर पाएंगे और शांति स्थापित कर पाएंगे। और इस दिशा में अच्छी पहल हो रही है, ग्रामीणों का अच्छा सहयोग मिल रहा है, जिसके कारण से ना हमें ऑपरेशन में मदद मिल रही है, साथ ही साथ जो ग्रामीणों की समस्या है उसको हम ख़त्म भी करते जा रहे हैं, उनका हम सॉल्यूशन भी ढूंढते जा रहे हैं। आज बड़ी संख्या में ग्रामीण जो है हमारे जो पुलिस स्टेशन है, जहाँ पे पहले आने से वो कतराते थे या गांव में जब पुलिस जाती थी या सुरक्षा बल जाती थी उनको देख के भाग जाते थे, आज बड़ी संख्या में ग्रामीण कैंपों में आ रहे हैं, पुलिस के पास आ रहे हैं। और सबसे बड़ा जो उनका इंटरफेस है वो पुलिस ही और सुरक्षा बल है, क्योंकि गांव में सबसे ज़्यादा पुलिस का जाना होता है, सुरक्षा बलों का जाना होता है। और आज जितने भी अंदरूनी क्षेत्रों में हमारे थाने अथवा सुरक्षा कैंप है, वहाँ पे हम हेल्थ के लिए वहाँ पे हम एक तरह से पीएससी ओपीडी फैसिलिटी चला रहे हैं और ग्रामीण बड़ी संख्या में जो स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं हैं उसको लेके आ रहे हैं, साथ साथ में अन्य समस्याओं को लेके आ रहे हैं। तो इसका बहुत अच्छा रिजल्ट सामने आ रहा है और मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में निश्चय ही यहाँ पे शांति स्थापित होगी।
सिन्हा साहब, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि community policing and law and order के मोर्चे पे एंगेज करना दोनों ही इक्वली इम्पॉर्टेंट हैं। तो किस तरह से आप रीच आउट कर रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि naxals का अभी भी एक होल्ड है ज़मीन पे, वो किसी लेवल पे कनेक्टेड हैं ट्राइबल्स और लोकल्स के साथ।
मैं इस समस्या को देखता हूँ और जिस प्रकार से जो माओवाद या नक्सलियों का काम करने का तरीका है, उनका सबसे बड़ा जो तरीका ग्रामीणों के बीच में पैठ बनाने के लिए जो वहाँ की लोकल समस्याएं होती हैं उन समस्याओं को पहले उठाते हैं और ग्रामीणों को लगता है कि एज if कि नक्सल है उनके समस्याओं के लिए, उनके समस्याओं के सॉल्यूशन के लिए काम कर रहे हैं, परंतु इसमें नक्सलियों का एक स्वार्थ जुड़ा रहता है और बेसिकली वो एक फियर साइकोसिस, चाहे वो पुलिस मुखबिर के नाम पे या अन्य एक्सक्यूज़ के बहाने बहुत सारे निर्दोष ग्रामीणों की वो हत्या कर देते हैं और जिससे कि ग्रामीणों एक दहशत पैदा हो जाता है। और जब दहशत ग्रामीणों में पैदा हो जाता है तो जो भी नक्सली बोलते हैं उनको लगता है कि नक्सली ही सही बोल रहे हैं। परंतु यहाँ पे अभी भी जो कुछ क्षेत्रों में सबसे बड़ी समस्या है एक्सेसिबिलिटी की, सड़कें नहीं हैं और वहाँ पे प्रशासन की पहुँच बहुत कम है। पुलिस भी वहाँ पे ऑपरेशन या जो सामुदायिक पुलिसिंग के तहत जाती है तो महीने में एक बार या दो बार गई और ग्रामीणों को पता है कि पुलिस आकर वापस चली जाएंगी। और फिर जो एरिया, जैसे बहुत सारे क्षेत्र हैं जो मानसून के सीज़न में करीब करीब छः महीने कट जाते हैं और जो यहाँ पे जो नदियाँ हैं या जो जो पहाड़ी जो नाले हैं वो पूरे भरे रहते हैं और छः महीने तक हम उसको क्रॉस नहीं कर सकते हैं, जिसके कारण से बहुत सारा एक टापू के रूप में परिवर्तित हो जाता है और वहाँ पे नक्सलियों का आना जाना खुलेआम होते रहता है। तो जिन क्षेत्रों में हमारी पहुंच बढ़ी है, जिन क्षेत्रों में एक्सेसिबिलिटी बढ़ा है, जिन क्षेत्रों में सड़कें बनी हैं, उन क्षेत्रों में निश्चय ही ग्रामीण अब पुलिस के पास या प्रशासन के पास आ रहे हैं, प्रशासन से जुड़ रहे हैं। उनको लग रहा है कि जो उनका सबसे बड़ा भला या उनके क्षेत्र का विकास सबसे बड़ा का काम प्रशासन ही कर सकता है, ना कि नक्सली। इसलिए नक्सली आइडियोलॉजी से या नक्सली संगठन से वो लगातार विमुख होते जा रहे हैं। इसलिए नक्सलियों का जो कार्य करने का क्षेत्र है लगातार सिकुड़ते जा रहा है। इसलिए नक्सली बौखलाहट में आज की दोनों में बड़ी संख्या में निर्दोष ग्रामीणों की, इवन बेजुबान जानवरों को भी मार रहे हैं। वो लगातार उन क्षेत्रों में स्पाइक होल्स या आईडी को प्लांट कर रहे हैं, जिसके चपेट में निर्दोष ग्रामीण लगातार आ रहे हैं और सैकड़ों की संख्या में उन्होंने, नक्सलियों ने सैकड़ों की संख्या में ग्रामीणों की जान ले ली है। बेसिकली अभी जो उनका काम करने का तरीका है, किस प्रकार से ग्रामीणों में एक दहशत पैदा किया जाए और डर के माहौल में फिर उनका सपोर्ट लिया जाए, परंतु इस, इसमें वो लगातार विफल होते जा रहे हैं और पुलिस और जो सुरक्षा बल है अथवा प्रशासन की जहाँ जहाँ पहुँच बढ़ते जा रही है, उन क्षेत्रों से लगातार उनको पीछे हटना पड़ रहा है और ग्रामीण उनके आइडियोलॉजी से उनसे लगातार विमुख होते जा रहे हैं। और इसी कारण से आज बड़ी संख्या में आज हमारे पास जो नक्सली जो कैडर में पहले यूथ काम करते थे, चाहे वो मेल हो चाहे फीमेल हो, बड़ी संख्या में आज हमारे पास एज सरेंडरी के रूप में आ रहे हैं, सरेंडर कर रहे हैं, क्योंकि उनका जो नक्सलियों से मोह भंग हो चुका है। और जब हमारे पास आते हैं फिर वो अपनी बातों को बताते हैं किस प्रकार से नक्सली उनको बरगला करके, उनको किस प्रकार से बहका करके अपने संगठन से जुड़े हुए थे। जब वो प्रशासन से, पुलिस से जुड़ते हैं तो उनको पता चलता है कि बाकी क्षेत्र का विकास या उनका विकास, समाज का विकास प्रशासन से जुड़ के ही हो सकता है और प्रशासन ही सही विकास कर सकते हैं। इसलिए आज बड़ी संख्या में सातों जिलों में नक्सली संगठन में काम करने वाले युवा हमारे साथ जुड़े हुए हैं। बहुत सारे हमारे वो पुलिस में काम कर रहे हैं और उनके प्रयासों से, ग्रामीणों के सहयोग से लगातार हम नक्सलियों को पीछे खदेड़ते जा रहे हैं। तो निश्चय ही नक्सल समस्या जो है कुछ क्षेत्रों में बनी हुई है, परंतु मैं कहना चाहूँगा कि जिस प्रकार से काम हो रहे हैं और जिस प्रकार से सुरक्षा के साथ साथ विकास के भी काम किए जा रहे हैं, तो वह दिन दूर नहीं है जब हम यहाँ पे पूर्णतः शांति स्थापित कर पाएंगे और साथ ही साथ हम ग्रामीणों के सहयोग से जो उनको एक फ्री लाइफ जो देने का हमारा मकसद है वो हम दे पाएंगे।
विवेकानंद सिन्हा साहब, आप तो कानूनी मुद्दे पे एक पुलिस की तरफ से एंगेज्ड हैं, लेकिन आपको मालूम है, जैसे आपने भी कहा, पॉलिटिकल इंटेंट होनी चाहिए, वो क्या एक सोल्यूशन हो सकता है?
और जैसा कि नक्सल समस्या है और जो नक्सल जो ऑर्गेनाइजेशन है उनके द्वारा यही ग्रामीणों को बताया जाता है कि जो बस्तर क्षेत्र के जो जल जंगल ज़मीन है वो उनका है, उनके ऊपर पूरा उनका ग्रामीणों का अधिकार है। परंतु यहाँ पे जो सड़कें बन रही हैं, जो विकास के काम हो रहे हैं और उसको लेकर नक्सली ग्रामीणों को भड़काते हैं या बहकाते हैं। जो अगर सदन बस्तर की बात है, चाहे वो सुकमा हो, दंतेवाड़ा हो, बीजापुर में हो, यहाँ पे जो भी जो माइनिंग हो रही है वो पब्लिक सेक्टर कंपनी ही कर रही है, इसमें यहाँ पे कोई प्राइवेट प्लेयर नहीं है। और साथ ही साथ पिछले 30 सालों से एनएमडीसी यहाँ पे काम कर रही है। इसके अलावा यहाँ पे बहुत सारे जो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस हैं उसका वैल्यू एडिशन के लिए एक बड़ा कदम उठाया गया है कि अंदरूनी क्षेत्रों में किस प्रकार से एक सेंटर डेवलप किया जाए जहाँ पे जो माइनर माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस हैं, चाहे वो महुआ हो, चाहे इमली हो, चिरौंजी हो, अन्य जो प्रोडक्ट हैं उन पे किस प्रकार का वैल्यू एडिशन करके साथ-साथ में वो एक विक्रय का केंद्र भी बने और साथ-साथ में ग्रामीण अपने जो भी उनके प्रोड्यूस हैं उसको वहाँ पे 6-8 महीने तक प्रिजर्व भी कर पाएँ, वहाँ पे रख भी पाएँ, स्टोर कर पाएँ। तो इस तरह से ग्रामीणों के सहभागिता से, ग्रामीणों को जोड़कर हम जो भी विकास के काम करेंगे वो यहाँ पे बहुत लाभदायक कदम, महत्वपूर्ण कदम साबित होगा यहाँ की समस्या को निजात पाने के लिए। सड़कों का जाल फैलाना बहुत ज़रूरी है, जिसका कि सबसे ज़्यादा विरोध नक्सली करते हैं। उनको लगता है कि अगर सड़क बन जाएगा हाँ, तो क्षेत्र खुल जाएगा, गांव के लोग आना जाना करने लगेंगे। अगर क्षेत्र जुड़ेंगे तो निश्चय ही वहाँ के जो ग्रामीण हैं वो नक्सलियों से विमुख होंगे और नक्सलियों से दूर भागेंगे।
सिन्हा साहब, आपको ढाई साल हो गए यहाँ, आपका ट्रांसफ़र हो सकता है कभी भी या नई पोस्टिंग हो सकती है, तो जो आपके सक्सेसर आएंगे उनके साथ आप अपनी सबसे बड़ी फ्रस्ट्रेशन कौन सी शेयर करेंगे और, और रियली मोर इम्पॉर्टेंटली क्या गुर दे के जाएंगे, क्या गुरु मंत्र दे के जाएंगे कि बस्तर में कामयाब होना है, इस प्रॉब्लम को टैकल करना है सक्सेसफुली, तो क्या किया जाए?
यहाँ के जो ट्राइबल्स हैं वो इतने इनोसेंट हैं, वो कभी भी झूठ नहीं बोलते हैं। जब उनसे एक बार आपका रिश्ता कायम हो जाएगा तो आपको लगेगा कि उनसे रिश्ता ताउम्र बना रहे, और मैं यही फील करता हूँ। और इसलिए मैंने जो भी समय यहाँ पे व्यतीत किया वो बहुत अच्छी तरीके से, और यहाँ की जो समस्या है उसके उन्मूलन की दिशा में हमारे स्तर पे जो भी कंट्रीब्यूशन हो सकता है उस कंट्रीब्यूशन को मैंने दिया है और आगे भी दूंगा। और अगर हमारा जो प्रशासनिक प्रक्रिया है उसमें ट्रांसफ़र होता है, जो भी नए यहाँ पे चार्ज में आएंगे उनको मैं यही कहना चाहूँगा कि ये बस्तर जो है इससे अच्छा इलाका chhattisgarh में नहीं है। यहाँ पे जिस प्रकार के नेचुरल ब्यूटी हैं, जिस प्रकार के लोग यहाँ पे हाँ, मिलनसार हैं और जिस प्रकार के यहाँ के जो ग्रामीण हैं वो चाहते हैं कि आपसे एक हाँ, ताउम्र रिश्ता बने, उस प्रकार का ये क्षेत्र है। इसमें जब भी किसी की पोस्टिंग होती है इसको एंजॉय करें और आपके जो भी दायित्व है उसको अच्छी तरीके से निभाएं और उस तरीके से अगर मन लेके यहाँ पाएंगे तो निश्चय ही अपनी पोस्टिंग को एंजॉय करते हुए जो भी यहाँ की समस्या हैं उनमें निजात, उनके सॉल्यूशन के लिए आप अपना कंट्रीब्यूशन दे पाएंगे। और मैं यही कहना चाहूँगा कि बहुत अच्छा क्षेत्र है बस्तर, इससे अच्छा यहाँ की जो नेचुरल ब्यूटी है, सीनिक ब्यूटी है, यहाँ के जो कल्चर हैं, यहाँ के जो ट्राइबल लाइफ हैं, हैं उसको देखने के लिए, समझने के लिए समय की आवश्यकता है और यहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं।
बहुत ही अच्छा लगा आपसे बात करके, यहाँ के मुद्दों को, बातों को समझ कर आपसे, और जिस तरह से आपने हमारी हेल्प की, we are really grateful. Thank you Sinha साहब। Uh, तो ये थे बस्तर के आईजी रेंज विवेकानंद सिन्हा साहब, और जगदलपुर से मैं संजीव श्रीवास्तव आपसे अनुमति लेता हूँ। नमस्कार।